Hello friends, welcome back to my channel. आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट आ रही है डीआरडीओ की तरफ से, defence research and development organisation की तरफ से। तो फ्रेंड्स, एक इसकी सब्सिडरी है एआरडी, तो यहाँ पे इनके तरफ से काफ़ी अच्छी पोस्टर रिलीज़ हुई है फ्रेंड्स, जिसमें कि ग्रेजुएट और डिप्लोमा यानी बी बी टेक वाले और आपके डिप्लोमा वाले, आईटीआई वाले एलिजिबल रहेंगे फ्रेंड्स। तो डीआरडीओ की एक subsidiary armament research and development establishment ARD ministry of defence में आती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इन्होंने इनवाइट किया online application for the year 2023 to 24 from eligible graduate diploma holders pass during 2020, 21 and 22 वाले एलिजिबल रहेंगे फ्रेंड्स। तो ये एक अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जो ब्रांचेज एलिजिबल रहेंगे ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिसेस की, और यहाँ पे apprentices will be open from 20 to 30 of May तक ये ओपन रहेगी फ्रेंड्स। आप लोग इसको M H R D nets dot G O V dot in के थ्रू आप लोग अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे कंप्यूटर इंजीनियरिंग में 8 वैकेंसी रिलीज़ हुई है, एरो इंजीनियरिंग में 6, इलेक्ट्रिकल में 5, मैकेनिकल में 20, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में 5, मेटलर्जी इंजीनियरिंग में 3, प्रोडक्शन में 1, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में 2 वैकेंसी, 50 टोटल वैकेंसी रिलीज़ हुई है ग्रेजुएट अप्रेंटिसेस में। और यहाँ पे आप लोगों की जो स्टाइपेंड मिलने वाली है 12,000 पर मंथ, और location of training A R D Pashan Pune रहने वाली है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो है डिप्लोमा अप्रेंटिसेस के लिए, तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग 4 वैकेंसी, एरो में 2 वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल में 2 और मैकेनिकल में 8 और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में 5, मेटलर्जी इंजीनियरिंग में 2, इंस्ट्रूमेंटेशन में 2, टोटल 25। तो दोनों को मिलाकर 75 वैकेंसी रिलीज़ हुई है। मंथली स्टाइपेंड यहाँ 11,000 पर मंथ बताई गई है। लोकेशन सेम रहने वाला है, A R D Pashan Pune. Number of position mention above are indicative and में इंक्रीज और डिक्रीज हो सकती है। और यहाँ minimum educational qualification for graduate apprentices की देख सकते हैं, फर्स्ट क्लास इंजीनियरिंग डिग्री मांगी गई है, full time course in respective discipline with at least 6.3 C G P A होना चाहिए फ्रेंड्स। और रिकॉग्नाइज इंडियन यूनिवर्सिटी या institute relax to minimum of 5.3 C G P A for S C S T P W D candidates को रिलैक्सेशन मिलेगी फ्रेंड्स। कैटेगरी 2 टेक्नीशियन यानी डिप्लोमा अप्रेंटिसेस वालों के लिए full time diploma 3 years का होना चाहिए फर्स्ट क्लास, और यहाँ पे 60% मार्क्स मिनिमम मांगी गई है और 50 for S C S T P W D candidates के लिए। Research of vacancies guidelines under the apprentices act on reservation for S C S T O B C will be followed. Candidate claiming reservation under S C S T P W D shall provide certificate, तो उन्हें सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग 12 मंथ्स रहने वाली है friends. As per apprentices act 1961, certificate of proficiency will be issued to pass candidates after 12 months from date of execution of contract.
Previous training experience candidate who have already completed apprenticeship apprenticeship at one place or are currently undergoing apprenticeship at already having one year of experience are not eligible, तो वो एलिजिबल रहें नहीं रहेंगे फ्रेंड्स। टोटल सिर्फ जो एक्स फ्रेशर होंगे, यानी अभी तक किसी के पास जॉब नहीं हो तो वो एलिजिबल हैं, या फिर किसी ने अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किया है तो वो एलिजिबल रहेंगे फ्रेंड्स। 2022 के बाद से सिलेक्शन प्रोसीजर जो है यहाँ पे respective district will be on the marks obtained the respective discipline qualifying examination, यानी आप लोगों का जो है एग्जामिनेशन के जो भी मार्क्स होंगे मेरिट बेस पे आप लोगों का सिलेक्शन होने वाला है। और यहाँ post screening of online application short list candidates will be intimated to appear for written examination. पहले यहाँ से शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, फिर रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जाएगी ऑफलाइन, जो कि general in reasoning, English, math and subject related questions होंगे। Engagement for apprenticeship training will be subject to the selected candidate clearing the medical examination and police verification. तो ये सारी चीज़ें होंगी फ्रेंड्स। और विंडो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की क्लोज हो जाएगी थर्टी ऑफ मई से, तो इनके M H R D nets portal के थ्रू आप लोग अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर जो ऑलरेडी एनरोल्ड हैं तो यहाँ पे वेब पोर्टल पे जाएंगे, वहाँ लॉगिन करेंगे, click establishment request menu, click find establishment, upload resume, upload document, choose establishment name, type Armament Research and Development Establishment type कर देना और अप्लाई कर देना है फ्रेंड्स। अगर जिसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करें, एनरोलमेंट आईडी वहाँ से प्राप्त करें, उसके बाद तब जो है वो अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे लास्ट डेट थर्टी ऑफ मई बताई गई, ऑनलाइन एप्लीकेशन ट्वेंटी ऑफ मई से स्टार्ट हो चुकी है फ्रेंड्स। तो बेस्ट ऑफ लक, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट अपडेट में। Thanks for watching. और कोई क्लैरिफाई करना हो तो इनके इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिए गए हैं फ्रेंड्स। यह शाबाशी ईमेल आईडी दी गई है और यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया है, तो वहाँ पे आप लोग कंसर्न कर सकते हैं। कोई भी परेशानी हो तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट अपडेट में। Thanks for watching friends.